नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज सुबह की इस रिपोर्ट में। तो 2020 से 23 सेशन के जितने भी पार्ट वन के छात्र एवं छात्राएं हैं उन सभी की परीक्षा फॉर्म भरने की तिथि जो आगे बढ़ा दी गई है। जैसा कि आप सभी को मालूम होगा ग्यारह तारीख आखिरी तिथि थी परीक्षा फॉर्म भरने की, अब इसे जो है बढ़ा करके 20 अप्रैल तक कर दिया गया बिना विलंब शुल्क के। और अब आप सभी की परीक्षा जैसा कि मैंने पहले ही रिपोर्ट में बताया था कि 25 अप्रैल के बाद ही शुरू हो सकती है। 20 अप्रैल से शुरू होने की बातें जो कही जा रही थी। हालांकि अखबार का अगर आज का आप रिपोर्ट देखेंगे, स्नातक part one B R A Bihar विश्वविद्यालय ने जारी की तिथि बढ़ाने की अधिसूची, यानी कि परीक्षा फॉर्म भरने की तिथि जो है अधिसूची और सूचनाएं जो जारी कर दी गई है। बीस तक भरा जाएगा परीक्षा फॉर्म। दो वर्ष तक जो है कॉलेज ने नहीं किया रजिस्ट्रेशन, बहुत सारे छात्रों का रजिस्ट्रेशन जो है नहीं हुआ था। चौदह तारीख तक जो है आखिरी रजिस्ट्रेशन का मौका दिया गया है, जिनका भी रजिस्ट्रेशन छूटा हुआ है दो हज़ार बीस से तेईस सेशन में। चौदह अप्रैल के बाद कोई भी मौका जो है रजिस्ट्रेशन के लिए नहीं दिया जाने वाला है। और जैसा कि बताया जा रहा है कि ग्यारह अप्रैल तक जो है परीक्षा फॉर्म भरने की आखिरी तिथि थी, अब इसे जो बढ़ा करके बीस कर दी गई है। और चालीस केंद्रों पर जो है परीक्षाएँ ली जानी थी पार्ट वन की, तकरीबन एक लाख बीस हज़ार छात्र जो है परीक्षाएँ देंगे, छात्र एवं छात्राएँ। और इनकी जो है परीक्षा बीस अप्रैल से एक्सपेक्टेड थी कि शुरू हो जाएगी। हालांकि मैंने आप सभी को पहले कहा था कि बीस से नहीं शुरू होगी, पच्चीस के बाद ही शुरू हो पाएगी। और आपकी एडमिट कार्ड जो है वो मिलेगी परीक्षा शुरू होने से ठीक तीन दिन पहले आपके कॉलेज में आपको जा कर के रिसीव करना रहेगा अपना एडमिट कार्ड। इसके बाद जो है कई छात्रों का ये भी सवाल है कि परीक्षा जो है सब्जेक्टिव होगी ऑब्जेक्टिव होगी। आपको मालूम ही है परीक्षा सब्जेक्टिव हो रही है। इसका रिपोर्ट भी बहुत समय से आ रहा है कि आपका परीक्षा सब्जेक्टिव ही होगा। आप अपना Guess paper भी ले लीजिए, साथ ही साथ जो है Question bank भी ले लीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है लिंक दिया गया है, आपको ऑनलाइन अगर परचेज़ करना है पीडीएफ फॉर्मेट में तो आप ऑनलाइन के माध्यम से भी जो है Guess paper और Question bank अपना ले सकते हो। और आप सभी की प्रैक्टिकल की एग्जामिनेशन आपके कॉलेज में ही होगी और प्रैक्टिकल का डेट जो है आपके एग्ज़ाम शुरू होने से पहले या एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद भी आ सकता है और आपको ये परीक्षा आपके अपने ही कॉलेज में देना होगा। तो कहना यही है कि आपका जो होम सेंटर है वो वही होगा, मतलब आपका कॉलेज सेंटर ही होगा, कहीं और जाकर के आपको उसकी परीक्षा नहीं देनी होगी। प्रैक्टिकल की जिनके जिनकी भी परीक्षाएं हैं, बहुत सारे छात्रों ने कहा है कि हमारा प्रैक्टिकल का परीक्षा है और आपका है तो आप जो कॉपी बना लीजिए। इसके लिए जो है एक और वीडियो हम लेकर के आएंगे कि कैसे आपको कॉपीज़ जो है बनानी है। और यहाँ पे जो नोटिस आप देख रहे हैं कि एतद् द्वारा सूचित किया जाता है कि टीडीसी पार्ट वन सत्र दो हज़ार बीस से तेईस के छात्र एवं छात्राओं को जो है विश्वविद्यालय की तरफ से ज्ञापन संख्या दिया है और दिनांक उनतीस तीन के अनुसार ऑनलाइन के माध्यम से जो है बिना विलंब शुल्क के दिनांक ग्यारह चार तक फॉर्म भरे जाने का जो है डेट निर्धारित किया गया था, उसे अब विस्तृत करते हुए बिना विलंब शुल्क के साथ जो है बीस चार दो हज़ार बाईस तक विस्तृत किया गया है। तो आपने अगर परीक्षा फॉर्म नहीं भरा है तो आप जो अपने कॉलेज जाकर के परीक्षा फॉर्म को भरिए, अगर भर लिया है तो हमें नीचे कमेंट करके बताइए आपने परीक्षा फॉर्म भरा है कि नहीं भरा है। तो आज की रिपोर्ट में बस इतना ही, ऐसे ही अपडेट्स जो आपको मिलती रहेंगी। तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए और वीडियो को शेयर भी करिए।